So hey guys, welcome back to my channel. आप सभी का स्वागत है हमारे चैनल पर। आशा करते हैं आप सब बहुत अच्छे होंगे। सो प्रीवियस थ्री क्लासेस में हम सब मनी को देख चुके थे, ओके, एंड बैंकिंग के दो टॉपिक्स को देख लिए थे, कमर्शियल बैंक्स क्या होते हैं एंड सेंट्रल बैंक्स का। सो ये टॉपिक्स हम सबने प्रीवियस क्लासेस में देख चुका है बहुत अच्छे तरीके से। यदि आपने नहीं देखा है तो आप प्रीवियस वीडियो देख सकते हैं। सो, अब हमारे पास सिर्फ तीन चीज़ बचा है, मोस्ट इंपॉर्टेंट चार्ट जो आपको बहुत मदद करेगा, क्योंकि जो भी पांच चैप्टर है उसमें बहुत ही मदद करने वाला है आपका। एंड ये इसका कुछ इंपॉर्टेंट टर्म्स लॉजी देखेंगे। एंड फाइनली जो हम सबका फाइनल होगा टेस्ट, ओके, कितना आपने समझा है इस चैप्टर को। 65 MCQs होंगे। यदि आपको इसमें 60 एबव नहीं आता है तो आपको सही में फिर से ज़्यादा अच्छा से मेहनत करना होगा। ओके, तो अब हम सब टॉपिक थ्री को देखते हैं चार्ट में। ओके, इसमें बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ को डिस्कस किया गया है। आखिर जो इंस्ट्रूमेंट था जो हम सब देखे थे, नौ इंस्ट्रूमेंट टोटल थे, ओके, जो क्वांटिटेटिव एंड क्वालिटेटिव मिला के नौ थे। आखिर इन्फ्लेशन के टाइम में आरबीआई क्या मेथड को फॉलो करे, क्या उसको इंक्रीज़ करे या डिक्रीज़ करे, और रिसेशंस के टाइम में क्या उसको इंक्रीज़ करे क्या डिक्रीज़ करे, उस है ना रेट को बढ़ाए या रेट को घटाए। सो उसी को हम सब ये चार्ट में देखते हैं। यदि इन्फ्लेशंस हो रहा है तो बहुत सिचुएशन में आप देखेंगे कि इंक्रीज़ होगा हर एक जो भी इंस्ट्रूमेंट है उसमें हमेशा आप देखेंगे क्या कि यहाँ पर इंक्रीज़ ही होगा, सिर्फ एक जगह पर सिर्फ आपको मिलेगा कि डिक्रीज़ हो रहा है, ठीक है। उसी तरह जब रिसेशंस या डिफ्लेशंस होगा, जब मार्केट में बहुत ज़्यादा मनी आ, नहीं है, ठीक है, डिमांड बहुत कम है, सप्लाई बहुत ज़्यादा है, तो उस समय में हर एक इंस्ट्रूमेंट पर डिक्रीज़ कर दिया जाएगा रेट सब, ताकि पैसा ज़्यादा से ज़्यादा मार्केट में जा सके। और सिर्फ एक जगह पर आपको इंक्रीज़ हो करना पड़ता है, जैसे रेशनिंग ऑफ क्रेडिट। सो इस तरह से आपको याद रखना होगा, जब भी सिचुएशंस होगा, इन्फ्लेशंस का होगा, तो इस इंस्ट्रूमेंट का किस तरह से यूज किया जाएगा आरबीआई के द्वारा। सपोज करते हैं बैंक रेट है, बैंक रेट क्या होता है, जो रेट से है ना पैसा कमर्शियल बैंक को देता है आरबीआई। आरबीआई ने सपोज इसको पैसा दिया तो कुछ रेट के साथ देगा, ठीक है। अब सपोज कीजिए कि मार्केट में इन्फ्लेशंस आ गया, इन्फ्लेशंस मतलब जब बहुत ज़्यादा डिमांड है, मतलब आदमी के पास बहुत ज़्यादा पैसा है हाथ में, तो वो बहुत सामान का डिमांड करेगा कि मुझे ये भी चाहिए, ये भी चाहिए। ओके, तो उस समय में क्या करेगा कि बैंक रेट का रेट बढ़ा देगा। सपोज़ कीजिए यहाँ पर कि पहले पाँच परसेंट था तो दस परसेंट कर देगा। दस परसेंट से क्या होगा कि यहाँ पर जो रेट बढ़ेगा, इसके पास जो पैसा आएगा, यहाँ रेट बढ़ चुका है, अब ये इसको ज़्यादा इंटरेस्ट रेट देना करेगा। फिर जब लोन देगा आदमी को, जब लोन देगा कमर्शियल बैंक, तो वो भी क्या करेगा, वो भी इंटरेस्ट रेट बढ़ा देगा लोन के समय में भी। तो यदि यहाँ पर रेट कम रहा तो वहाँ पर भी रेट कम रहेगा लोन के समय में भी, और यदि यहाँ पर ज़्यादा रहा तो वहाँ पर भी ज़्यादा रहेगा। सो इसी तरह इन्फ्लेशन के टाइम में इंक्रीज़ कर दिया जाएगा रेट को और डिक्रीज़ कर दिया जाएगा किस समय, रिसेशंस के टाइम में। सो सिमिलरली आप देख सकते हैं repo rate, reverse repo rate में भी इंक्रीज़ कर दिया जाएगा और डिक्रीज़ कर दिया जाएगा। सो इस तरह से एक इंपॉर्टेंट चार्ट है आपके लिए, ये आप मेमोराइज कर लीजिए, ठीक है, क्योंकि मार्केट में हमेशा demand is equal to supply का सिचुएशन बना रहना चाहिए, तभी इकोनॉमी स्टेबल रहता है और स्मूथली वर्क करता है। और डिमांड किस पर डिपेंड करता है, मनी पर। आदमी के पास कितना मनी है उससे उसका डिमांड, जो जितना अमीर है वो उतना डिमांड करता है, जो जितना गरीब है वो अपने आप को रोकता है, वो ज़्यादा डिमांड नहीं कर सकता है। ओके, तो यही इम्पोर्टेंट चार्ट था। आप जब एक्सरसाइज को सॉल्व करेंगे ना तो ये चार्ट अपने सामने रखेंगे, बहुत अच्छा मदद करेगा। नाउ अब चौथा टॉपिक्स को देखते हैं, अदर मोस्ट इंपॉर्टेंट टर्मोलॉजी, जो तीन गो टर्मोलॉजी है related with the banking. Then उसके बाद हम सब क्वेश्चन आंसर को डिस्कस करेंगे, बहुत इंपॉर्टेंट होगा, मज़ा आएगा। ओके, बैंकिंग में हम सब अब मोस्ट इंपॉर्टेंट आखिर स्प्रेड क्या होता है। ओके, टर्म डिपॉजिट हम सब पढ़ चुके थे, टाइम डिपॉजिट, तब पर भी यहाँ पर अच्छा से देखेंगे। एंड लिक्विडिटी क्या होता है, सो पहले हम सब देखते हैं स्प्रेड क्या होता है। स्प्रेड देखिए, for commercial bank the source of profit is spread. आप सोचेंगे कि आखिर कमर्शियल बैंक पैसा किस तरह से कमाता है। हम सब देखे थे ना कि मनी किस तरह से क्रिएट किया जाता है, उसी प्रोसेस में वो सब पैसा भी कमाता है। सपोज करें यहाँ पर ये दे दिया दस रुपये, मीन्स एक हज़ार रुपया जमा किया, ठीक है, डिपॉजिट के, फिर ये कुछ परसेंट रखेगा अपने पास एल आर आर के जैसे, फिर उसके बाद लोन के लिए वो आठ सौ रुपया दे देगा।
ठीक है, आठ सौ रुपया जो दिया, इसको लोन दिया, ठीक है, यहाँ पर इंटरेस्ट ले लेगा, कितना दिन के लिए दिया, सपोज़ यदि वो छः महीना के लिए लिया और बोला कि आपका पर मंथ सिक्स परसेंट का इंटरेस्ट रेट लगेगा, और यहाँ पर जो डिपॉजिटर है उसको भी इंटरेस्ट मिलेगा दो परसेंट कुछ, तो यहाँ पर देख सकते हैं इस दोनों के बीच में जो परसेंट का डिफरेंस है six minus two is equal to four, यही जो इसके बीच में आ रहा है यही उसको स्प्रेड करते हैं, इसी को उसका प्रॉफिट करते हैं कमर्शियल बैंक, इसी से वो कमाते हैं, उसी से अपने स्टाफ सबको पैसा देते हैं। Okay, suppose you, hopefully you have understand it. Now इसके बाद यदि हम सब देखते हैं term deposit and time deposit, हम सब देख चुके थे कि वो किस तरह से डिमांड डिपॉजिट से अलग होता है। डिमांड डिपॉजिट जैसे हम सबको कभी भी पैसा जमा किए हैं कभी भी निकाल सकते हैं, पर टर्म डिपॉजिट में हम सब क्या कर सकते हैं, नहीं निकाल सकते हैं। फिक्स टाइम के लिए हम सब यदि जमा किए हैं तो उस, उसके बीच में हम सब कभी निकाल नहीं सकते। जैसे एक साल के लिए दिए हैं, वन ईयर के लिए दिए हैं, तो वन ईयर कंप्लीट होने के बाद ही हम सब पैसा निकाल सकते हैं, ताला लग गया है, ठीक है। और इसमें हम सब ये जो टर्म डिपॉजिट होता है, फिक्स डिपॉजिट होता है, उस पर हम सब चेक इशू नहीं कर सकते हैं, चेक को इशू नहीं कर सकते हैं, पर डिमांड डिपॉजिट में हम सब चेक को इशू कर सकते हैं, दे सकते हैं किसी को, ठीक है ना। मोस्ट इम्पॉर्टेंट हम सब देखते हैं कि लिक्विडिटी क्या होता है। लिक्विडिटी आप देख सकते हैं यहाँ पर अच्छे से एग्जाम्पल से बताया गया। लिक्विडिटी एक ऐसा एसेट्स होता है, कोई भी आपके पास समझिए एसेट है, लैंड है, घर है, हाउसेस है, जो भी है, गोल्ड है, ऐसा क्या चीज़ है जो ईजिली कन्वर्ट हो जाए मनी में। मनी में ये देखिए, मनी में जो भी चीज़, आपका घर ईजिली कन्वर्ट हो सकता है मनी में, देखते हैं। गोल्ड जल्दी होगा या हाउस होगा या लैंड होगा, तो इसमें से बोलिए कौन सबसे ज़्यादा जल्दी कौन मनी में एक्सचेंज हो जाएगा। सो गोल्ड आपका हो जाएगा, उसके बाद हाउसेज हो जाएगा, लैंड सब भी हो जाएगा। ओके, तो सबसे मोस्ट लिक्विडिटी इसमें तीनों में से कौन है, गोल्ड, ठीक है। आप लिक्विडिटी मतलब समझ गए, ऐसा कोई ऐसा एसेट जो तुरंत इजी कन्वर्ट हो जाए मनी में। मनी एंड कैश के बाद सबसे ज़्यादा हाईली लिक्विड एसेट है वो है cheque deposit and demand deposit, ठीक है। सो यही बहुत इजी था। So hopefully you have understand this chapter, है ना। ये चैप्टर पूरा ख़त्म होता है, आप देख सकते हैं हमने पूरा अच्छा से हर एक पोर्शंस को कंप्लीट कर लिया है। नाउ फाइनली हम सब अब अगले वीडियो में हम सब क्वेश्चन आंसर को अच्छे से डिस्कस करेंगे, सिक्सटी फाइव क्वेश्चंस को, और एक्साइटेड रहिएगा, अच्छा से सॉल्व करना है सारे क्वेश्चंस को। So till then bye, thank you for watching.